नमस्कार, मैं Rajeev Sawhni, Sawhni Astrocosmic से। कल हमारा जो है वो JOB OR BUSINESS वाला कोर्स स्टार्ट होगा इसी समय आठ बज के पाँच मिनट पर। तो अब हम डेमो स्टार्ट करते हैं। आप देखिए कैसे इसको समझना है, उसको समझते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक है, आपको पढ़ाया जाएगा सुदर्शन चक्र पद्धति। सुदर्शन चक्र पद्धति। सुदर्शन चक्र पद्धति में क्या होता है? चंद्र लगन, लगन, ठीक है, और सूर्य लगन, इन तीनों से अपन कॉमन फैक्टर लाएँगे, एससीएफ देखेंगे प्रोफेशन के लिए। नंबर एक। नंबर दो, हम लोग अष्टक वर्ग का एक टेक्निक शेयर करेंगे जो घड़ी के हिसाब से पांच सेकंड में ये बता देती है कि आदमी JOB करेगा, बिजनेस करेगा। अष्टक वर्ग की टेक्निक है। नंबर तीन है आपका जो है वो डी टेन चार्ट के अंदर पूर्ण परमात्मा ग्रह से चलेंगे। परमात्मा क्लियर। पूर्ण परमात्मा ग्रह कौन से होते हैं? सूर्य होता है, चंद्रमा होता है, मंगल होता है और राहु होता है। सूर्य से भगवान राम हुए, चंद्रमा से श्री कृष्ण हुए और मंगल से नरसिंह हुए, राहु से वाराह अवतार हुए। तो पूर्ण परमात्मा ग्रह से हम JOB या बिजनेस का देखेंगे। फिर हम तत्व से देखेंगे। तत्व जो है मेन रोल अदा करता है लाइफ के अंदर। अग्नि तत्व है हमारा, वायु तत्व से प्रभावित है हम, या पृथ्वी तत्व से प्रभावित है हम, या जो है हम आकाश तत्व से प्रभावित हैं। किस तत्व से हम लोग प्रभावित हैं उस चीज को देखेंगे और उस चीज को समझेंगे। तो तत्व का ज्ञान होना बहुत जरूरी होता है। अब जो <clears throat> क्या कहते हैं जल तत्व वाले लोग होते हैं, वो क्या होता है, काम में इमोशनल जुड़े रहते हैं। ये सारा हो गया वैदिक का, ये वैदिक से पढ़ाएँगे। फिर नाड़ी से भी पढ़ाएँगे आपको, नाड़ी से भी आपको पढ़ाया जाएगा। ठीक, फिर दूसरा हो गया। तीसरा आपको जैमिनी सूत्र भी दिया जाएगा, जैमिनी सूत्र भी, यानी तीन जगह की अलग-अलग एस्ट्रोलॉजी से आपको मास्टर बनाने का प्रयास किया जाएगा, सो that कैसे आप इस चीज को अच्छे से समझ सकें।
ठीक है? आरूढ़ लगन से टेंथ, आरूढ़ लगन जैमिनी में होता है, तो आरूढ़ लगन से टेंथ हाउस में ग्रह बली है। जब हम इन चीजों का एलसीएम निकाल लेंगे और कोई हमारा एक ग्रह कॉमन निकल आया, अर्थात वही हमारे जीवन का आय का स्रोत है। अब देखो, मैं अब अभी ये वेदिक का बताया है आपको, अब मैं आपको ये बताता हूं, नाड़ी से भी बता देता हूं। मान लीजिए किसी का दो नंबर में शनि भगवान बैठे हैं, अगली राशि तीन नंबर है, काल पुरुष कुंडली से ये लगन होता है, दूसरा घर आपका धन का स्थान होता है। नाड़ी कहती है कर्म क्या करेंगे, कर्म से मेरे को आय आएगी। तो तीन नंबर की राशि है, इसका स्वामी बुध होता है, राशि कहलाती है मिथुन। तो अर्थात आप कम्युनिकेशन से आय प्राप्त करेंगे। थर्ड हाउस कम्युनिकेशन है ना, तो कम्युनिकेशन से आपकी आय का स्रोत रहेगा। क्लियर? ये चीजें होती हैं, बड़ी अच्छी अच्छी सी सभी प्रकार की चीजें आपको सीखने को मिल जाएंगी एक ही कोर्स के अंदर, क्योंकि कोई भी जो कोर्स कराएगा JOB और प्रोफेशन का, या तो वो वेदिक कराएगा, या वो नाड़ी से कराएगा, या वो जैमिनी कराएगा। मैंने तीनों सूत्रास को आपको हैंड ओवर कर दूंगा ताकि आपकी मास्टरी अच्छी हो जाए। बात क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब आप देखिए, बृहस्पति नाड़ी में जीव कारक होता है और शनि महाराज जो होते हैं कर्म कारक होते हैं। ठीक है। अब किसी की कुंडली में बृहस्पति और शनि इकट्ठे बैठे हों, या बृहस्पति और शनि आमने सामने हों, या बृहस्पति से त्रिकोण में शनि महाराज हों, इसका अर्थ है ऐसा जातक जीवन में काम धंधे के लिए धक्के नहीं खाएगा। थोड़ा बहुत उन्नीस बीस फर्क आ जाए वो अलग है, कंफर्ट जोन के लिए पैदा हुआ है वो व्यक्ति। इजी वे में समझे, बात क्लियर है? अब मैं बताता हूं अच्छे से। मान लो किसी के शनि के साथ बुध देव बैठे हैं, तो ऐसा व्यक्ति चूंकि कालपुरुष कुंडली से तीसरा घर जो होता है कम्युनिकेशन का होता है, आदमी प्रॉपर्टी के काम में कमीशन बहुत अच्छी कमा सकता है, नहीं करना चाहता। मान लीजिए कोई फीमेल है, उन उनके हो तो क्या करेंगे, वो बहुत अच्छा एस्ट्रोलॉजर बन सकता है। सिंपल सी बात, बहुत अच्छा एस्ट्रोलॉजर बन सकता है और एस्ट्रोलॉजी प्रोफेशन में वो आगे निकल सकता है। इवन वो अच्छा वास्तु एक्सपर्ट भी बन सकता है।
ठीक है, तो इनकम वगैरह अच्छी हो जाएगी उसकी, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे चलते हैं, आगे आपको अच्छे से बताते हैं। सबसे बढ़िया केतु जो है वो आपका ज्योतिष का कारक होता है, ये याद रखिए। ऑकल्ट साइंस का कारक ग्रह ज्योतिष होता है, ऑकल्ट। कोई भी टैरो कार्ड रीडिंग है, न्यूमरोलॉजी है, ज्योतिष है, हीलिंग है, व्हाटसोएवर, अगर किसी का शनि भगवान के साथ केतु महाराज बैठे हैं, भाई साहब आंख बंद करके उसे ज्योतिष करना चाहिए, उसी में भगवान ने उसको सफलता देनी है, सफलता की गारंटी पक्की है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे आदमी शनि केतु वाले अच्छे एडवोकेट होते हैं, बहुत अच्छे एडवोकेट बनते हैं, एडवोकेट बहुत अच्छे बनते हैं। ऐसे लोग अच्छे कंसल्टेंट होते हैं। कंसल्टेंट का मतलब जैसे लोग कहते हैं ना जी मैंने ऑस्ट्रेलिया जाना है, वीजा लगवाना है, एजुकेशन का वीजा चाहिए, तो ये लोग ऐसी एजेंसी खोल करके एजुकेशन से जुड़ा हुआ काम कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट सक्सेस वाली गारंटी देता है ये कॉम्बिनेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं। राहु जो होता है, हम लोग राहु से भी पढ़ेंगे, राहु से टेंथ हाउस देखना है या राहु टेंथ हाउस में बैठा है, ठीक है, तो रिपीट वर्क वाला काम देता है। नाड़ी के अंदर राहु को पहिया कहा है, पहिया का मतलब है जो गोल गोल घूमता है, ठीक है, रिपीट वर्क। ऐसा आदमी टीचिंग लाइन में बहुत अच्छा होगा, ठीक है, टीचिंग लाइन में। अब टीचिंग लाइन के अंदर मैं बताता हूं, बृहस्पति और शनि महाराज जो है टीचिंग का बहुत अच्छा काम देते हैं। कैसे? काल पुरुष कुंडली से बृहस्पति नाइन्थ हाउस का स्वामी बनता है यहाँ का, यानी ये क्या है, धर्म गुरु, यानी गुरु, और ये क्या है, मेरा कर्म। तो मैं टीचिंग का कर्म यानी गुरु यानी एक टीचर का कर्म भी कर सकता हूं। देख रहे हैं, ये सब नाड़ी से पढ़ा रहा हूं, वैदिक से भी पढ़ाना है, नाड़ी से भी पढ़ाना है, जैमिनी से भी पढ़ाना है। तो जैमिनी से कैसे चलेंगे? मान लीजिए किसी का एक दो तीन मंगल यहाँ बैठा है, तो जैमिनी से देखिए मंगल तीसरे घर में बैठा है, चार पांच छह, तो लगन से मंगल तीसरा है, फिर से तीन चलाओ, एक दो तीन, तो आरूढ़ लगन मेरा सिंह लगन बना।
बात खत्म। तो अब यहाँ से मुझे टेंथ हाउस देखना है, वो बना वृष, वृष राशि आई, इसमें कोई ग्रह बैठा है, हम उसको देखेंगे। ये जैमिनी सूत्र है, यानी आपको एक छत के नीचे कई प्रकार के सूत्र सीखने को मिलेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आपको अच्छे से बताते हैं। आगे क्या है कि आपका कितने ग्रह, देखिए ये धन का स्थान है, ये धन का स्थान है, यानी लाभ का हुआ। जितने ग्रह इन सेकंड हाउस को, इलेवेंथ हाउस को देखेंगे वो ज्यादा अच्छा है। चाहे पापी ग्रह देखें या पापी ग्रह इलेवेंथ हाउस में बैठ जाए, भाई साहब धन पक्का आना ही आना है। धन के घर में बैठे हैं ना वो, उनका तो धर्म है धन देना, समझ आया? तो धन देना उनका धर्म है। अब आगे चलते हैं। अब देखो आपको नाड़ी का बड़ा सुंदर सूत्र बताता हूँ। शनि है, बुध है, गुरु है और शुक्र है। ठीक है, शनि क्या है? कर्म। बुध क्या है? व्यापार। गुरु क्या है? नाइन्थ हाउस की राशि है ना, भाग्य स्थान की, भाग्य है। शुक्र क्या है? धन। काल पुरुष कुंडली से दो नंबर राशि यहाँ आती है ना, धन के भाव में। आदमी ने कर्म किया, व्यापार का, भाग्य ने साथ दिया, धन कमाया, इसको बोलते हैं करोड़पति योग। ये करोड़पति योग हो गया। ठीक है, इस तरह से हम लोग चीजों को बहुत बारीकी से क्लास के अंदर समझेंगे। ठीक है, अब आता है कि मेरी जॉब लगेगी कब, when I will get a job. जब भी शनि के ऊपर से बृहस्पति गुजरेगा या बृहस्पति के ऊपर शनि गुजरेगा, कहीं पे भी कुंडली में, ऐसा नहीं है मैंने टेंथ हाउस ले लिया, फोर्थ हाउस ले लिया, मैंने यहाँ लिखना है कुंडली में, किसी भी हाउस में, तब आदमी की जॉब लगेगी। क्लियर है? मेरी जॉब लगेगी कब? जब भी बृहस्पति शनि के ऊपर से गुजरे या शनि बृहस्पति के ऊपर से गुजरे। और भी बहुत सारे सूत्र हैं, मैं क्लास में पढ़ा दूँगा। एक सूत्र तो मुझे यहाँ देना है और एक सूत्र जो मैंने क्लास में भी पढ़ाना है यहाँ भी। मेरे को सैलरी, मेरे को इनकम कब होगी, चाहे वो व्यापार से हो।
जब भी आपका बृहस्पति और शुक्र का गोचर में मिलन होगा, वो आपकी पहली कमाई थी, पहली इनकम थी। चेक कर लो, अपनी कुंडली में चेक कर लो। जब भी बृहस्पति और शुक्र ट्रांजिट में कुंडली में कहीं पे भी भरत मिलाप करें तो आपकी पहली कमाई होगी। या शुक्र बृहस्पति के नक्षत्र में गोचर कर रहा है या बृहस्पति शुक्र के नक्षत्र में गोचर कर रहा है, लेकिन इकट्ठे नहीं है, कॉन्सिलेशन लिंक पैदा हो गया, तब भी आपकी पहली कमाई होगी। क्लियर है? जब भी मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं, गवर्नमेंट JOB को समझते हैं। सबसे पहले वहम निकाल दीजिए, सूर्य से सरकारी नौकरी मिलती है, ये कोई रूल नहीं है। सूर्य कॉन्फिडेंस का कारक है, सूर्य आत्मा का कारक है, सरकारी नौकरी इससे नहीं मिला करती। अब आप देखिए नाड़ी का सूत्र देखिए, पाँच नंबर की राशि कहीं पे भी कुंडली में है, वहाँ शनि बैठा है, सूर्य की राशि है, सूर्य मीन्स राजा, राजा मीन्स आज की तारीख में राजा नहीं है, गवर्नमेंट है। शनि कर्म है, तो मेरा कर्म कहाँ है? राजा के घर में। मेरा कर्म कहाँ है? गवर्नमेंट JOB है। देख रहे हैं, सिंपल सा। या मेरी सरकारी नौकरी नहीं लगी तो मैं गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हो सकता हूँ। क्लियर? गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर बन सकता हूँ, सिंपल सा है। इसलिए ऐसे नहीं होता। अब आप देखिए, सब लोग साढ़े सात ही अब आ जाते हैं वैदिक पर। मान लीजिए किसी का चंद्रमा बैठा है, एक सेकंड करंट ही ले लेता हूँ, श्री राम। मान लीजिए किसी का ग्यारह नंबर में चंद्रमा बैठा है, अब गोचर में शनि महाराज सत्रह जनवरी को यहाँ पर आएँगे। कौन आएँगे? ट्रांजिट के। तो व्यक्ति JOB चेंज करेगा। चंद्रमा का अर्थ होता है चेंज। चेंज वाले ग्रह से जब कर्म का ग्रह मिलेगा, चंद्रमा होता है कर्म, ओ सॉरी चेंज, और उसके साथ जुड़ा जाकर के शनि, शनि यानी कर्म, तो कर्म में परिवर्तन आएगा ही आएगा। बात क्लियर? सिंपल सी कॉन्सेप्ट थी समझने वाली हमारी, ठीक है। इस तरह से हमने बात से समझना है। अब आइए बड़े ध्यान से, मान लीजिए किसी का ग्यारह नंबर राशि में केतु महाराज बैठे हैं, केतु महाराज बैठे हैं ग्यारह नंबर में। अब शनि महाराज यहाँ पर गोचर करेंगे। जैसे ही शनि महाराज गोचर करेंगे, भाई साहब आपका लिस्ट में नाम होगा छटनी के अंदर, आपकी नौकरी चली जाएगी, या आप गुस्से से मंगल की फोटोकॉपी केतु है, गुस्से से रिजाइन कर जाएँगे और ढाई साल आपको नौकरी के लिए, प्रोफेशन के लिए, बिजनेस के लिए धक्के खाने पड़ेंगे। ये समझ लीजिएगा। जब भी शनि केतु के ऊपर गुजरे या केतु शनि के ऊपर गुजरे, मान लीजिए अभी केतु महाराज सात नंबर में है, हाँ, या मान लीजिए एक सेकंड, हम ऐसे, हाँ ये तो कर लिया हमने, सात नंबर में शनि महाराज हैं किसी के पहले से, उच्च के शनि हैं, और केतु यहाँ पर आ गए, तो डेढ़ साल तक जो है उसके प्रोफेशन में तगड़ी वाली वाट लगेगी। प्रोफेशन चेंज होना ही होना है, उसका जॉब छूटेगी तो नहीं लगेगी, परेशानी बहुत होगी। ठीक है, अब मेरा प्रमोशन कब होगा वो समझना है। जब भी बृहस्पति और शनि का गोचर में मिलन हो, जैसे 11 नंबर राशि में किसी का बृहस्पति पहले से है, शनि महाराज आकर के बैठेंगे 17 जनवरी को, तो जातक की नौकरी में प्रमोशन हो जाएगा। अब मान लीजिए किसी के यहाँ पर शुक्र महाराज बैठे हैं, प्राइवेट नौकरी कर रहा है आदमी, चाहे सरकारी कर रहा है, शनि महाराज आ गए इसके साथ, शुक्र के साथ, तो सैलरी हाइक हो जाएगी, सैलरी बढ़ जाएगी। व्यापार होगा तो व्यापार, व्यापार में आय बढ़ जाएगी, बढ़ना, ठीक है, तो ये सब होगा। आगे चलते हैं। अब क्या होता है, बहुत से लोगों की ना बॉस से नहीं बनती, बात क्लियर है? अच्छा, अब मैं समझाता हूं। मान लो किसी का एक नंबर में सूर्य बैठा है, उच्च का बैठा है, अभी गोचर में राहु चल रहा है, तो ये डेढ़ साल के लिए इस राशि में यहाँ बैठेगा, तो डेढ़ साल का योग उसका बॉस से लड़ाई झगड़ा मिसअंडरस्टैंडिंग रहेगी। अपनी नौकरी बचाओ भाई, एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर से पता करिए और समझिए कि भाई साहब मेरी नौकरी तो नहीं चली जाएगी, बेवकूफी करोगे तो चली भी जाएगी। अब मान लीजिए किसी की कुंडली में सूर्य और मंगल इकट्ठे बैठे हैं, ठीक है, ऐसा जातक जिंदगी में दो बार नौकरी बदलेगा ही बदलेगा।
नौकरी बदलेगा। अगर बिज़नेस कर रहा है तो दो बार बिज़नेस को चेंज करेगा। किसी का शनि के, शनि और मंगल है, ये बेचारा तो पैदाइशी परेशान है, शनि और मंगल है कुंडली में। मेरे पीछे बैच में एक सज्जन थे, मैंने उनसे बड़ी मर्यादा से पूछा, मैंने कहा, सर चार पाँच बारी जॉब चेंज करी है क्या? बोले, नहीं सर, पंद्रह जॉब जॉब चेंज कर चुका हूँ, पंद्रह जॉब चेंज कर चुका हूँ, बताओ। तो जॉब चेंज का फ्रीक्वेंट बना रहता है। ठीक है, आगे चलते हैं। इस कोर्स के अंदर मैंने जो पढ़ानी है चीजें, वो क्या पढ़ानी है एक बार बड़े ध्यान से समझिए। जॉब करेंगे आपके बिजनेस करेंगे, क्लियर? नंबर एक पढ़ाना है। नंबर दो ये पढ़ाना है स्टार्ट ऑफ कैरियर, मेरा कैरियर कब स्टार्ट होगा, स्टार्ट ऑफ कैरियर, चाहे वो व्यापार है या नौकरी है। फिर क्या पढ़ना है आपने, चेंज इन जॉब या कैरियर। फिर आपने पढ़ना है फॉल्स इन कैरियर, मेरा कैरियर में कब बंटाधार होगा, कैरियर इन जॉब या कैरियर, कुछ भी लिख लीजिए, ये भी पढ़ेंगे आप। फिर क्या पढ़ेंगे आप, बिजनेस के इंपॉर्टेंट पॉइंट, बिजनेस के लिए क्या सूत्रास होते हैं, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, वो आपको अच्छे से पढ़ाए जाएँगे। छठा क्या है, चाहे आप नौकरी कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं, चीटिंग योगास, चीटिंग होगी आपके साथ। फिर आपको पढ़ाया जाएगा नौकरी कर रहे हैं या बिजनेस कर रहे हैं, लोन, लोन पढ़ाया जाएगा। थोड़ा सा आपको अच्छे से विद एग्जांपल मास्टर बना दिया जाएगा शेयर मार्केट में, शेयर मार्केट का पॉइंट पढ़ाया जाएगा। फिर नाइन्थ पॉइंट पढ़ाया जाएगा फॉरेन, भाई मैं फॉरेन के लिए नौकरी पे जाऊँगा या घूमने जाऊँगा, वो भी पढ़ाया जाएगा। फिर आपको गिफ्ट में वास्तु भी मिलेगा। मान लीजिए किसी आदमी ने अपनी रेमेडी कर रहा है, जॉब उसे मिल नहीं रही, ठीक है, तो नॉर्थ डायरेक्शन देखनी है। नॉर्थ डायरेक्शन में अगर वास्तु दोष होगा तो जॉब मिलने में दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि नॉर्थ डायरेक्शन को अपॉर्चुनिटी कहते हैं। तो अगर वो अपना नॉर्थ डायरेक्शन का वास्तु दोष रिस्टोर कर देता है तो उसको विशेष लाभ आ जाएगा। यानी इतना सारा आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है, ये चीज होती है।
आगे चलते हैं। जैसे मैं एक नाड़ी की छोटी सी टेक्निक बता देता हूँ। बृहस्पति के साथ राहु आ गया गोचर में, किसी का एक नंबर में बृहस्पति बैठा है, राहु आ गया, तो फॉरेन जाने का योग बन जाता है, क्योंकि राहु फॉरेन को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, इस तरह से हम लोग देखेंगे। फिर आपको साढ़े साती पढ़ाई जाएगी। साढ़े साती के अंदर आदमी में लाइफ में बड़े सारे फ्लक्चुएशंस होते हैं। इस जन्म के कर्मा का रीपेमेंट साढ़े साती में बहुत प्रबल रूप से देखने को मिलता है। इस जन्म में साढ़े साती का प्रभाव बहुत अच्छे रूप से देखने को मिलता है हमें कि क्या हमारे कर्म है और किस तरह से हमने कर्म करने हैं। ठीक है, अब आपको ये बताते हैं, जैसे डी वन चार्ट में सेकंड हाउस, क्या मुझे बैंक से लोन मिलेगा? सेकंड हाउस बैंकिंग सेक्टर होता है। छठा घर भी बैंक से लोन भी होता है और रिलेटिव से भी लोन होता है। रिलेटिव, रिलेटिव का मतलब होता है मामा मासी जो भी है आपके रिलेटिव, उनसे लोन मिलेगा। आठवां घर बड़े लोन के लिए, बड़े प्रोजेक्ट के लिए लोन होता है। तो ये सारे सूत्रास आपको पढ़ाए जाएँगे। अब आपको एक बड़ी अच्छी चीज बताता हूं। देखो, डी वन चार्ट का लगन लॉर्ड, डी नाइन का लगन लॉर्ड, लॉर्ड लिखना भूल गया, लिख देता हूं, लगन लॉर्ड, लगन लॉर्ड, और डी टेन का लगन लॉर्ड। अगर ये तीनों छह आठ बारह में नहीं है, पाप प्रभाव में नहीं है, भाई साहब आपने मोती दान किए हैं, इस जन्म में आप तो बल्ले बल्ले हैं। व्यापार करो, नौकरी करो, आपका जयकारा है, क्योंकि डी वन आपका लगन है। ठीक है जी, डी वन आपका लगन हो गया और डी नाइन आपकी आत्मा हो गई, आपकी आत्मा भी ठीक है यानी नवांशा। डी टेन आपका कर्म का क्षेत्र का एक्सपेंडेड फॉर्म है, तो कर्म क्षेत्र भी बिल्कुल ठीक है। तो इसका अर्थ क्या हुआ, तीनों जगह लग्नेश अगर अच्छी स्थिति में बैठा है तो आप मोती दान करके आए हुए हैं और आपको आराम से JOB या BUSINESS कर लेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। छोटे छोटे से सूत्रास हैं और उनको सूत्रास को समझने से हम लोगों को जो है जीवन में होगा। अब मैं आपको एक सूत्र लास्ट देता हूं। <coughs> क्या है, कुंडली में शनि जैसा है, वैसे फल मिलने हैं आपको, ये पहले बता रहे हैं। अगर कुंडली में शनि वक्री है, इसका अर्थ है आपको इस जन्म में एक्स्ट्रा हार्ड वर्क करना है। हार्ड वर्क कौन सा करना है? एक्स्ट्रा। ऐसा नहीं है कि इजी वे में आप चले जाएँगे, बिल्कुल नहीं जाएँगे, आपको एक्स्ट्रा हार्ड वर्क करना है। अब ये मैं बताता हूं, ये क्लास कल 19/12/2022 को स्टार्ट होगी, आठ बज के पांच मिनट पे स्टार्ट हो जाएगी, आठ बज के पांच मिनट पर। दो हफ्ते का कोर्स है, टू वीक्स। डेली क्लास होगी। डेली का मतलब है मंडे टू फ्राइडे होगी। दो हफ्ते तक क्लास चलेगी। इसमें आपको हर बारी की सिखाई जाएगी। मैं तब तक आगे नहीं बढ़ता जब तक कोई ये ना कह दे कि सर समझ आ गया, समझ आ गया तभी आगे बढ़ेंगे। और आपके चार्ट का भी जो भी ज्वाइन करेंगे उनका chart analyse free of cost अच्छे से क्लास में भी किया जाएगा। फी इसका जो है फाइव ट्रिपल थ्री है, टू वीक्स के कोर्स का, दो सप्ताह का कोर्स है और डेली वाली क्लास है ताकि आपकी कंटिन्यूटी बनी रहे। डेली क्लास है और आपको जो टेक्निक सिखाई जानी है, मैंने कहा वैदिक पढ़ाया जाएगा, वैदिक से टेक्निक सिखाई जाएंगी। नंबर दो जैमिनी सूत्र पढ़ाया, जैमिनी से भी टेक्निक सिखाई जाएंगी। मैंने कहा नाड़ी से भी पढ़ाया जाएगा, नाड़ी के सूत्र भी आपको मिलेंगे। तीन प्रकार के सूत्रास आपको मिलेंगे, ठीक है। प्लस आपको गिफ्ट आइटम मिलेगा वास्तु का, ये गिफ्ट होगा मेरी तरफ से, ये भी पढ़ाया जाएगा। भैया हमने सब कुछ ठीक कर लिया, रेमेडी भी कर रहे हैं, दशा भी ठीक है, वास्तु में थोड़ी सी गड़बड़ आ गई, तो वो गड़बड़ डिले ऑफ प्रोसेस को दिखाएगी। वास्तु दोष जो है डिले ऑफ प्रोसेस को दिखाएगा। किसी की कोई क्वेरी है, नहीं समझ में आया, मेरे से पूछ सकते हैं, अनम्यूट कर सकते हैं। किसी की कोई क्वेरी हो आराम से डिस्कस कर सकते हैं मेरे से। Otherwise we are going to wind up the class. ठीक है, चलिए, have a good day, good night to all of you.